अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिहान और आप देख रहे हैं funtroop kitchen vlog. आज बनने जा रहा है malai roll एंड आप इसे खाना खाने के बाद एज अ स्वीटडिश या Dessert के रूप में खा सकते हैं एंड ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो इसे बनाने के लिए मैं सबसे पहले तो एक पैन में दूध डाल देना है 750 ग्राम, फिर हमें इसमें 3 चम्मच चीनी डाल देना है एंड ये जो 750 एम एल दूध है हमें इसे उबाल उबाल के एकदम आधा कर लेना है एंड इसे गाढ़ा कर लेना है। अब हम एक इलायची लेंगे एंड उसे तोड़ के इसमें डाल देंगे एंड अब इसे मिला लेंगे। वीडियो को एंड तक वॉच करिएगा, इसके बिल्कुल मत कीजिएगा। एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इसे हम ऐसे ही उबाल लेंगे। Then हम इसमें मिल्क मेड का कंडेंस्ड मिल्क डाल देंगे 3 चम्मच एंड इसे ऐसे ही मिला लेंगे अच्छे से। तो हमने कंडेंस्ड मिल्क डाल दिया है, अब इसे अच्छे से मिला लेंगे एंड हमें इसे उबाल उबाल के एकदम गाढ़ा कर लेना है। ये देखिए ऐसे आप जो फ्लेम को ऐसे हाई कर दीजिएगा, then इसे लो कर दीजिएगा, तो ऐसे ही उबलता रहेगा ये दूध। तो आप इसे पूरा देखिए एंड इसकी बिल्कुल मत कीजिए क्योंकि थोड़ा बहुत रह जाएगा तो आपका जो malai roll है वो बन नहीं पाएगा। तो अब हम एक और पैन लेंगे एंड इसमें 500 एम एल दूध डाल देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसमें दूध डाल दिया है। तो अब हम इसे ऐसे उबाल लेंगे एंड इसे 3-4 बार ऐसे उबाल लाते रहना हमें इसमें एंड लेडल की मदद से जो साइड वगैरह है उन्हें ऐसे निकाल लेंगे। तो आप जैसे देख रहे हैं वैसे करते रहिएगा। एंड हम जो है ये स्टफिंग तैयार कर रहे हैं जो malai roll है उसका। तो हम ऐसे ही दूध को ऐसे उबालते रहेंगे एंड लेडल की मदद से ऐसे हिलाते रहेंगे। हमको ऐसे ही दूध को बहुत देर तक उबालते रहना है एंड ऐसे हिलाते रहना है एंड हमें जो है मीडियम फ्लेम चाहिए। तो अब हम इसमें 100 ग्राम खोया डाल देंगे। तो हमने खोया डाल दिया, अब इसे अच्छे से ऐसे मिला लेंगे। मीडियम फ्लेम में इसे पकाते रहेंगे। तो आप इसे ऐसे मिलाते रहिएगा एंड इसमें ऐसे उबाल लाते रहिएगा। तो हम ऐसे इसे उबालते रहेंगे एंड इसे भी गाढ़ा कर लेंगे। लैडल की मदद से इसे थोड़ा ऐसे हिलाते रहेंगे।
इसे भी हमें गाढ़ा ही करना है। गाढ़ा करने से हमारी स्टफिंग बहुत टेस्टी बनेगी। तो हम अब इसमें भी ऐसी ही तीन चम्मच जो मिल्क मेड का कंडेंस्ड मिल्क है वो डाल देंगे हम। एंड इसमें एक चम्मच चीनी डाल देंगे मिठास के अनुसार। एंड दो इलायची तोड़ के डाल देंगे एंड इसे लेडल की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। एंड आप जैसे देख सकते हैं ऐसे लेडल की मदद से अच्छे से पहले से मिलाते रहना। देन इसमें हम केसर डाल देंगे। तो आपको जितना केसर डालना उतना डाल लीजिएगा, क्योंकि केसर बहुत महंगा आता है, जो कि सभी को पता है। तो हम इसमें थोड़ा सा केसर डाल देंगे एंड इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये भी रेडी हो चुका है। हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। एंड अब ब्रेड ले लेंगे हम। एंड आपको जितने खाने हैं उतने ब्रेड ले लीजिएगा। तो हम अब एक एक करके ब्रेड के जो साइड्स हैं उन्हें काट लेंगे। तो ऐसे ब्रेड के साइड्स को काट लेना है। एंड सभी के ब्रेड के जो साइड्स हैं उन्हें काट लेंगे। एंड जैसे कि आप देख रहे हैं वैसे काट लीजिएगा। तो सभी को ऐसे ही काट लेना है। एंड अब इन्हें बेलन की मदद से बेल लेना है। तो जैसा आप देख रहे हैं वैसे बेल लीजिएगा, पतला पतला कर लीजिएगा। एंड सभी को ऐसे ही बेल लेंगे। तो हमने सबको बेल लिया है। अब हम एक एक करके ये जो ब्रेड है हम लेंगे। एंड हमने जो अभी स्टफिंग बनाई थी वो हमने ठंडी कर ली थी, अब हम वो ले लेंगे एंड इसके साइड में ऐसे लगाएंगे। एंड जैसे देख रहे हैं वैसे रख दीजिएगा हमारे स्टफिंग को। एंड अब इसे रोल कर लेंगे। तो ऐसे रोल कर लेंगे आराम से। एंड ये देखें हमारा रोल तैयार है। तो सभी को ऐसे रोल कर लेंगे। एंड अभी भी एक और जो चीज़ है वो बाकी है, तो अभी इसे ऐसे रोल कर लेंगे सभी को। तो ये भी हमने रोल कर लिया है। एंड सभी को ऐसे ही हम रोल कर लेंगे। तो जैसा आप देख रहे हैं वैसे रोल कर लीजिए। ये देखिए, तो सभी को हमने रोल कर लिया है। अब हम एक ऐसे कंटेनर लेंगे एक छोटा सा, एंड इसमें ऐसे रोल को डाल लेंगे एक एक करके।
तो हमने शुरुआत में जो दूध बनाया था वो हम लेंगे एंड ये भी ठंडा कर लेना आपको। तो हम थोड़ा थोड़ा करके इसे रोल रोल में जो है डाल लेंगे। ये देखिए, तो ये जो हम ये कर रहे हैं कंटेनर के अंदर, ये आप फ्रिज में अच्छे से रख सकते हैं। आपको जितने दिन के लिए रखना है। तो हम इसमें थोड़ा सा बादाम ऐसे ऊपर से डाल देंगे एंड इसे कंटेनर को बंद करके आप इसे फ्रिज में रख दीजिए। तो आपको इसे जब खाना हो आप तब खाइए। अब हम एक प्लेट लेंगे, उसमें भी ऐसे सारे जो अपने रोल बनाए हैं वो रख लेंगे एंड इसमें थोड़ा सा जो दूध बनाया है हमने तो इसे डाल लेंगे हम। एंड ये जो दूध है, ये जो ब्रेड है ये सोख लेंगे ये दूधों को, तो हम दूध को डाल लेंगे। तो ये देखिए हमारे malai roll ने जो दूध है वो सोख कर लिया है। तो अब हम ऊपर से ऐसे बादाम को जो है काट के, बादाम काट के इसके ऊपर ऐसे थोड़ा सा रख देंगे ताकि अच्छा लगे दिखने में एंड खाने में भी। एंड अब कंडेंस्ड मिल्क से इसे थोड़ा सा ऊपर से सजाएंगे, ये देखिए। एंड ये डालने से ये बहुत टेस्ट लगेगा। तो आप इसे बादाम एंड कंडेंस्ड मिल्क से अच्छे से जो गार्निश कीजिए एंड तैयार है हमारे malai roll. तो आप इसे कंटेनर में भी डाल के अच्छे से बहुत दिन तक रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं फ्रिज के अंदर डाल के। एंड इसे खाना खाने के बाद आप ऐसा स्वीटडिश या Dessert के रूप में खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी होता है। तो अब हम इसे खा के देखेंगे। तो पहले हम इसे काट लेते हैं एंड आपको अंदर का थोड़ा सा दिखा देते हैं। तो ये देखिए, ये बहुत बढ़िया बना है, जैसा हमें चाहिए था वैसे ही बनाइए। एंड आप इसे बाहर से ख़रीदना मत जाइए, घर पे ऐसे बनाइए। बाहर क्योंकि महंगा मिलता है एंड घर पे आराम से आप बना लीजिए, बहुत टेस्टी होता है खाने में। तो अब मैं इसे खा के देखता हूँ। एंड रमज़ान है तो इफ्तारी में आप खा सकते हैं। तो खाने में बहुत अच्छा बना। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता है आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Like this video and subscribe our channel.